ullu से ALT Balaji तक ये है पांच प्लेटफॉर्म जो मनोरंजन के नाम पर सरेआम अश्लीलता परोस रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। इन दिनों अश्लीलता को इरोटिक का चोला पहनाकर OTT पर धड़ल्ले से बेचा जा रहा है। ऐसे कई OTT प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे जहां पर इरोटिक कंटेंट के नाम पर सीधे पोर्न दिखाई जा रहा है। इनमें Alt Balaji, Ullu app, please movie, hot shot, digital entertainment, eight shorts, M prime, Gupchup, Kuku और फेनो मूवीज जैसे प्लेटफॉर्म प्रमुख है। यहाँ पर मौजूद वेब सीरीज के नाम सुनते ही आप समझ जा समझ जाएंगे कि इनमें क्या दिखाया जा रहा है। जैसे कि चरम सुख, बेकाबू, गंदी बात, माया भाभी गरम, dirty stories, lovely girl, love in lockdown, पति पत्नी और वो, ओपन मैरिज वेब सीरीज को ही देख लीजिए। एडल्ट वेब सीरीज स्ट्रीम कराने वाला सभी OTT प्लेटफॉर्म का ये दावा है कि वो पोर्न नहीं, इरोटिक कंटेंट पर आधारित सिनेमा दिखाते हैं। दरअसल इरोटिक और पोर्न के बीच में बहुत बारीक लाइन होती है, जिसे चालाकी के साथ इन OTT प्लेटफॉर्म ने मिटा दिया है। इन कंपनियों का मानना है कि OTT प्राइवेट में देखा जाने वाला मनोरंजन माध्यम है, ऐसे में एडल्ट वेब सीरीज परोसा जा सकता है। इसे हर कोई अपने मोबाइल या टेबलेट पर अकेले में बैठकर देख सकता है और आनंद ले सकता है। इसलिए एरोटिक कंटेंट की बाढ़ सी आ गई है। इनमें ALT Balaji और ullu app जैसे प्लेटफॉर्म ने तो सारी सीमा ही तोड़ दी है। तो आइए इन OTT प्लेटफॉर्म के बारे में जानते हैं जहां मनोरंजन के नाम पर सरेआम अश्लीलता परोसी जा रही है। नंबर वन पर आता है ALT Balaji. एकता कपूर की कंपनी बालाजी टेलीफिल्म्स लिमिटेड ने 16 अप्रैल 2017 को ALT Balaji को लॉन्च किया था। यहाँ एक OTT प्लेटफॉर्म है जिसके करीब 34 मिलियन सब्सक्राइबर्स है। इससे सबसे पहले ALT Balaji ने ही अपनी वेब सीरीज के जरिए अश्लीलता परोसने का काम शुरू किया था। सबसे पहले वेब सीरीज फोर प्ले से इसकी शुरुआत की गई थी, जो कि जनवरी 2018 में रिलीज की गई थी। इसके चार महीने बाद ही गंदी बात को स्ट्रीम कर दिया गया, जिसमें अश्लीलता की सारी हदें पार कर दी गई थी। इसके बाद तो इस प्लेटफॉर्म पर एक से बढ़कर एक अश्लील वेब सीरीज स्ट्रीम किए गए, जिन्हें देखने के बाद पोर्न फिल्म कहना गलत नहीं होगा। इन वेब सीरीज में गंदी बात के छह season, crime and confession, love sex और धोखा, रागिनी एमएमएस, बेकाबू और और पोरासपुर प्रमुख है। वहीं दूसरे स्थान पर आता है prime flix. Prime Flix private limited company ने साल 2019 में प्राइम फ्लिक्स ऐप को लॉन्च किया था। इसका मुंबई में मुख्यालय है। इसका मालिक सुशील देशपांडे है, जो करीब तीन दशक से फिल्म इंडस्ट्री में सक्रिय है। उनको टीवी सीरियल शक्तिमान की एडिटिंग और द ग्रेट मराठा के डायरेक्शन के लिए भी जाना जाता है। कोरोना की पहली लहर के दौरान लगे लॉकडाउन में जब लोग घरों में बैठे हुए थे, उस वक्त OTT प्लेटफॉर्म तेजी से ग्रोथ कर रहे थे। उसी दौरान प्राइम फ्लिक्स ऐप को लॉन्च किया गया ताकि बेहतर कंटेंट से लोगों को मनोरंजन किया जा सके। लेकिन बहुत ही जल्द ये ऐप अपना रास्ता भटक गया। काम्या सूत्र, खुजाते रहो, देसी रोमियो और कानून जैसी वेब सीरीज को देखने के बाद यहाँ समझ में आ जाएगा कि यहाँ मनोरंजन के नाम पर किस तरह का मजाक हो रहा है।
वहीं तीसरे पायदान पर आता है किंडी बॉक्स। OTT प्लेटफॉर्म किंडी बॉक्स को साल 2018 में लॉन्च किया गया था। इसका भी मुंबई में मुख्यालय है। यहाँ subscription based video on demand service देती है। हालांकि यहाँ रजिस्टर्ड और लॉगिन करने के बाद भी यूजर्स को फ्री कंटेंट भी दिखाया जाता है, लेकिन उसमें विज्ञापन होता है। इस कंपनी का मानना है कि हिंदुस्तान में OTT का बहुत बड़ा मार्केट है, इसका भविष्य बहुत बेहतर है, इसलिए वो अपने ऐप के जरिए इसका फायदा उठाना चाहती है। उनकी तरफ से वर्ल्ड क्लास कंटेंट देने का भरोसा भी दिया जाता है। लेकिन जब आप ऐप पर जाते हैं तो काया की माया, रेड लाइट, वासना, साधु भाई, वर्जिनिटी सागा और इट हैपन्स जैसी शोज दिखाई देते हैं। इनको देखने से पहले केवल नाम ही आप सम, केवल नाम से ही आप समझ सकते हैं कि यहाँ किस तरह का कंटेंट परोसा जा रहा है। इस OTT प्लेटफॉर्म पर भी बोल्ड कंटेंट की भरमार है। तो वहीं चौथे पायदान पर आता है ullu app. ullu app पर अश्लील कंटेंट की भरमार है। इसको फिल्म प्रोड्यूसर विभू अग्रवाल ने साल 2018 में लॉन्च किया था। इस पर हिंदी और अंग्रेजी के अलावा भोजपुरी, बंगाली, पंजाबी, मराठी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और गुजराती भाषा में भी शोज दिखाए जाते हैं। कोरोना महामारी के दौरान लॉकडाउन की वजह से लोग अपने घरों में बंद हो गए थे। उस वक्त OTT प्लेटफॉर्म पर एंटरटेन कंटेंट की डिमांड तेजी से बढ़ी थी। ऐसे वक्त में ullu ने एमएक्स प्लेयर के साथ में हाथ मिलाकर लोगों को बोल्ड कंटेंट परोसना शुरू कर दिया। इरोटिक कम सेमी पोर्न नेचर की उसकी वेब सीरीज तेजी से पसंद की जाने लगी। हालांकि इस प्लेटफॉर्म पर मौजूद कई वेब सीरीज और फिल्में हिना खान, अक्षय ओबेरॉय और एजाज खान जैसे कलाकार भी नजर आए हैं। ullu कंपनी के सीईओ विभू अग्रवाल पर एक मॉडल सागरिका सोना सुमन ने न्यूड क्लिप मांगने का आरोप लगाए थे। उनका कहना था कि Ullu digital private limited hardcore porn दिखाने वाला एक वेब चला रहा है। ullu app अलग अलग फर्जी कंपनी के नामों, अलग अलग प्रमोटरों और ऑफिस के पते के साथ में रजिस्टर्ड है। इन सभी पोर्न ऐप्स का काम और संचालन ullu की टीम करती है। तो वहीं आखिरी और पांचवें पायदान पर आता है कूकू ऐप। कूकू ऐप एक वीडियो स्ट्रीमिंग ऐप है। इसको साल 2018 में लॉन्च किया गया था। इसे गूगल प्ले स्टोर से मुफ्त में डाउनलोड किया जा सकता है, लेकिन वेब सीरीज और शॉर्ट फिल्म देखने के लिए नब्बे रुपये प्रति महीने या फिर एक सौ अंठानवे रुपये का वार्षिक सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है। अभी तक 10 लाख से अधिक लोगों ने इस ऐप को डाउनलोड किया है। इस ऐप पर दूसरों की तुलना में बहुत ज़्यादा फिल्में या वेब सीरीज मौजूद नहीं है, लेकिन जो भी है वो एक एडल्ट ही है। यहाँ हमारा प्यार चमत्कार, तृष्णा, आओ करे गुटुरगु, baby sitter, female, office scandal, compromise, wife for night, मेरी बीवी की सुहागरात और मेरे प्यारे जीजाजी जैसी वेब सीरीज उपलब्ध है। तो दोस्तों ये थी वो पांच ऐप्स जिन पर की इरोटिक के नाम पर एडल्ट कंटेंट की भरमार है और जो कि लॉकडाउन का फायदा उठाते हुए तेजी से ग्रोथ कर गए हैं। तो दोस्तों आपकी जो भी हो रहा है कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।